Forex trading scam, trading के नाम पर करोड़ों का धोखा, बीजापुर में भी चल रहा है ये धोखे का कारोबार। पढ़े लिखे लोग भी बन रहे हैं इनके जाल का शिकार। क्या है forex trading की हकीकत, देखिए मेरे साथ Haq Ki Awaz में। मैं हूं Shakeel Bagmare. Forex trading scam देश के कोने-कोने में फैला हुआ है। पैसों के लालच में लोग इस स्कैम का शिकार हो रहे हैं। धोखेबाज एजेंट अपने ग्राहकों को बहुत बड़ा लालच देकर कामयाबी के साथ जहाज में बटा कर ले जाते हैं और बीच समंदर में ले जाकर जहाज को डुबो देते हैं, जिससे जिन लोगों की जिंदगी भर की कमाई कुछ लम्हों में ही खत्म हो जाती है। लालच के इस खेल में अपनी मेहनत की कमाई गंवाने वाले आपको हमारे देश में लाखों नहीं करोड़ों मिल जाएंगे। आप YouTube में या गूगल में सर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा। मगर हमारी जनता बिना हाथ पैर मारे बैठे बैठाए जल्द अमीर होने के चक्कर में जो कमाया है इन जालसाज लोगों के कहने में आकर बर्बाद कर रहे हैं। पहले तो आपको जानकारी के लिए बता दूं कि आरबीआई ने forex trading ना करने की चेतावनी दी है, यानी आप forex trading नहीं कर सकते। उसके बावजूद करोड़ों लोग करते हैं। इनमें कई लीगल हैं और ज़्यादा से ज़्यादा फेक एजेंट बैठे हुए हैं आपको अपने जाल में फंसाने के लिए। आरबीआई ने भी फर्जी प्लेटफॉर्म्स और वेबसाइट के जरिए करेंसी में ट्रेडिंग करने का करने को लेकर चेतावनी जारी की है और 48 फर्जी ऐप की सूचना फरवरी 10, 2023 को जारी की है, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस लिस्ट को ध्यान से देखिए। क्विक मनी के लालच में forex trading कर रहे हैं। आरबीआई ने पहले ही चेतावनी दी है, अगर forex trading आप इंडिया में करते हैं और वो कंपनियां इंडिया फेमा एक्ट के तहत रजिस्टर नहीं हैं, वो इंडिया में इलीगल हैं। ये लोग ऐसे प्रमोशन करते हैं जैसे आपको लगता है सच में पैसे तो आपके झोली में गिरने वाले हैं। इन ऐप में आप लाइव ट्रेडिंग कर सकते हो। फॉरेन करेंसी में या गोल्ड में आपको एक रियल टाइम बीट लगाना होता है। अगले 60 सेकंड में यूएसए डॉलर ऊपर जाएगा या नीचे। अगर आप सही निकले तो आपने जितना पैसा लगाया था उसका 80% आप कमा लोगे। अगर आप गलत निकले तो आपने जितने, जितना लगाया था वो पैसा चला जाएगा। समझ में आया? ये सीधा सीधा गैम्बलिंग है। ये कंपनियां अलग-अलग लोगों को उठाकर अपना कस्टमर बताती है और इनके साथ एक इंटरव्यू शूट करके यूट्यूब पर डाल देते हैं और फिर उस वीडियो पर भारी पैसा खर्च करके मिलियन व्यूज जनरेट किया जाता है। जिन वीडियो को आप देखकर इनके बिछाए हुए जाल में फंस जाए और आप बड़े आसानी से फंस भी जाते हैं, क्योंकि इन वीडियो में इनके एक्टर कहते हैं कि इन्होंने 15 लाख रुपए पर डे कमा रहे हैं, कमाया है।
Past five years, on an average, I am getting fifteen thousand to twenty thousand dollar per day.
और इस बच्चे की बात भी सुन लीजिए।
My biggest achievement is $9,200 in a day. I'm using a, uh, low risk, uh, like, uh, 1% risk you can.
सुना आपने, एक कह रहा है वो एक दिन में 15 लाख कमा लेता है और दूसरा कह रहा है ये 1% का भी रिस्क नहीं है, सत-, 7 लाख रुपए ये कमाता है रोजाना। ये वीडियो आपको इसलिए दिखाए जाते हैं कि आपकी लालच बढ़ती रहे और आप भी ट्रेडिंग करना शुरू कर दें। इनके हिसाब से भारत में कोई भी बेरोजगार नहीं होना चाहिए। खामखा आप सरकार के भरोसे नौकरियों के लिए बैठे हो। इनके, इनका एक ऐप डाउनलोड कीजिए और करोड़पति बन जाइए। क्यों अच्छे दिन का इंतजार कर रहे हो? इतना आसान तरीका लखपति और करोड़पति बनने का है। एक ऐप डाउनलोड किया और लाखों रुपए आने लगे। क्या ऐसा होगा? क्या ऐसा हो रहा है? मगर कुछ दिनों के लिए जब आप ट्रेडिंग करते हैं तो कुछ दिनों के लिए ऐसा होता है, आपको पैसों की बारिश होने लगती है, फिर आपकी जहाज को बीच समंदर में डुबोया जाता है। समझदार को इशारा काफी होता है। ये लुटेरे हैं और आपको लूटने के लिए ही आते हैं। इस तरह का स्कैम भारत में ही नहीं, बहुत सारे कंट्री में ये स्कैम चल रहे हैं। इंडोनेशिया और पाकिस्तान में भी इन ऐप को बैन किया गया है। इंडोनेशिया के दो सुपर रिच इन्फ्लुएंसर्स सलमान और केस्मो को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया, क्योंकि ये अपने व्यूअर्स को बिनोमो और ऑक्टोफैक्स जैसे एप्लीकेशन को प्रमोट कर रहे थे और ये भी कह रहे थे कि ये लोग भी खुद इन एप्लीकेशन में ट्रेडिंग कर कर के इतनी आलीशान बंगले में रहते हैं, सुपर कार्स, लग्जरी लाइफ जी रहे हैं, मगर हकीकत में ये ट्रेडिंग ही नहीं करते थे।
बल्कि इन्हें 80% कमीशन मिल रहा था इन एप्लीकेशन से। हारते हैं इनमें से इन्हें 80% दिया जा रहा था, क्योंकि इनके कहने पर जो लोग ऐप को डाउनलोड करके जो ट्रेडिंग कर कर के पैसा हारते हैं, इससे इनको फ़ायदा मिलता है। इंडिया में भी इन एप्लीकेशनों ने भारी प्रमोशन किया है। जब आप ये एप्लीकेशन न्यूज़ में देखते हैं तो आपको यकीन हो जाता है कि ये ट्रस्टेड ही होंगे, मगर वो दरअसल एड्स होता है जिसकी जानकारी नीचे दी जाती है, मगर हमारी नज़र वहाँ कभी नहीं जाती। हम उसे News समझते हैं जबकि वो न्यूज़ एड्स होते हैं। इन एप्लीकेशन ने तो आईपीएल को भी स्पॉन्सर किया था। देखो, बिनोमो ने तो सनराइजर हैदराबाद को और ऑक्टोफैक्स ने दिल्ली कैपिटल को। इसका मतलब ये नहीं कि ये ऐप लीगल हैं, ट्रस्टेड हैं, बल्कि आरबीआई ने इन ऐप्स का सच सामने ला ही दिया। आरबीआई ने 48 इस तरह के ट्रेडिंग एप्लीकेशन पर बैन लगा दिया है, जिसमें एक्टोफैक्स और बिनोमो, ओलैम्प ट्रेड, एम टी फोर और एम टी फाइव भी इसमें शामिल हैं, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। मैं आपसे यही कहूँगा, अगर आप लालच में आकर इन ट्रेडिंग एप्लीकेशन के चक्कर में फंस गए हैं तो अभी अपना पैसा निकाल लीजिए, क्योंकि अगर ये बंद हो गए या आपका पैसा लेकर भाग गए या सिर्फ विड्रॉल बंद किया तो भी आप इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि इंडिया में forex trading पर पाबंदी है और आरबीआई ने भी इन 48 ट्रेड प्लेटफॉर्म्स और वेबसाइट की आपको पहले ही जानकारी दी है। उसके बावजूद भी आप अपना पैसा लगाते हो तो पहले तो ये इलीगल है, जिसे, जिससे आप ही कानून के नज़र में आ जाओगे, क्योंकि आपने अपना पैसा इलीगल तरीके से डॉलर में कन्वर्ट करके forex trading में लगाया है, जो कानूनन गलत है। सिर्फ आप फेमा एक्ट के अंदर रजिस्टर एप्लीकेशन से ही ट्रेडिंग कर सकते हैं। इंडिया में ऐसे कई लोग हैं जिन्होंने इस फॉरेक्स स्कैम से धोखा खाया है। देखिए इन अखबारों के जरिए। मैं तो आपसे यही कहूँगा कि इंतज़ार मत करो फ्रॉड होने का, अपनी अकल का इस्तेमाल करो और अपने मेहनत की कमाई को बचाओ। बीजापुर शहर में भी ऐसे कई ट्रेडिंग ब्रोकर और डीलर और एजेंट बनकर आपको ज़्यादा पैसे का लालच देकर आपका पैसा लगाकर लाखों की खुद कमीशन खा रहे हैं। बहुत जल्द हम पूरी इन्वेस्टिगेशन करके इन्हें भी बेनकाब करेंगे। अगर आपके आसपास भी ट्रेडिंग के नाम पर आपसे पैसे लेकर ज़्यादा पैसे देने का लालच दिया जा रहा है या ये लोग forex trading कर रहे हैं, इनके पास कोई फेमा के तहत कोई लाइसेंस ही नहीं है, तो आप इनकी शिकायत पुलिस से भी कर सकते हैं, जिससे लोग एक बड़े फ्रॉड से बच सकते हैं। अगर आप भी लोगों को फ्रॉड होने से बचाना चाहते हैं तो इस न्यूज़ को अपने व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक में शेयर करें ताकि इसकी जानकारी दूसरों को भी मिले। तो देखते रहिए आपका अपना B News Nation Haq Ki Awaz.